अवल अल्ला नुघूर उपाया खुदरत के सब बंडे एक नूर ते सब जग उपजेया कौन भले कौमन दे एक नूर ते सब जग उपजेया कौन भले कौमन दे मैं जे स्थान ते सब खुलोता हैगा उन्हों देख के बड़ा ही आशिर चकित हैगा तो मैंनू मीर है जद ऐस्थान दे इतिहास तनू पता लगेगा ते तुस्यों भी हरान होगे ऐ काल का स्थित ओ काली देवीदा मंदर है जिड़ा की पांडवाँ दे टाइम तो है ते बहुत ही परणारिक है इन्हें एतिहासिक स्थाल दे नाल उदी सांजी दिवार दे नाल एक ओ गुर्दवारा है जिते किसी वक्त गुनारक देव जी सचे पाशा ओ आयसी कि ऐसी मिसाल दुनिया दे बड़े कट इस्सियां देखान दो मिल दी हैगी जिसे दो तार्मिक स्थान कठे हो आठे मंदर टे गुर्दवारे दी दिवार सांजी है जेड़े लोग मंदर मत्था टेकन आंदेने तो गुर्दवारे भी आंदेने तुसी देख सकते हो अधा गेट एधा रस्ता सांजा रस्ता ऐगा एग ए ओ स्थान है जिते सहेब श्री कुणारक देव जी ने पाई चारे दा मानतादा प्रेम प्यार दा संदेश दितता पाई चारे दी जिंदी मिशाल तोडे सामने है जिते हिंदुवान दा वी – तार्मि पीड़ी जिड़े की नवे बढ़न वाले स्मार्ट सिटीज ने उना दे अंदर कुई ऐसा करिश्मा करके दिखाए कि जिन्ने भी ताहर्मिक लोगां दे बिलीफ्स ने जिन्ने भी तरम ने ओ एक जगा जित्ते कठे हो ति मैंनु पूरी उमीद है जड़ी आन वानी जनरेश जाकता दारण आप युदे सामने आए जो जोत है सोए तिसके चानन सब मैं चानन होए गुरसाखी जोत परगट होए सब मैं जोत है सोए तिसके चानन सब मैं चानन होए ओम खडगं चक्रगदे सुचाप परिघाम छोलंब शुंडिंशिरहा संखंसंद अधतिं करेष्ट्रिने नाम् सरवांग भूसावरिताम नीलास मध्युतिमाश्यपाद दसकाम सेवे महाकालिकाम यामस्तव सपिते हरुक मलजो हंतुम् मधुम् कैटभं काली काली महाकाली काली केपर में स्वरी सरवानंद करे देवी नारा यनी नमो स्थुते है ओम सिरी काली का देव्ये नमो नमहा काल का सहर में महामाई काली देवी पिंडी सुरूप में स्वयंभू उत्पन हैं यहां पर पांडव अज्यात वास में राजा विराट के यहां रहते थे राजा विराट ने असोमेग यक के दोरान कपिला गाय को छोड़ा और उसकी सर्थ यही थी कि इस गाय का कोई भी दूद नहीं निकालेगा वो गाय पूरा दिन विचरण करके साम के समय पिंडी के उपर आकर अपने आप दूद दे देती थी जब गाय साम को राजा के यहां दूद नहीं देती थी तो राजा को चिंता हुई क्यों मेरे से भी कोई सक्ति साले इस प्रिथ्वी पर है तो राजा ने उस दूद की खोज के लिए अरजुन को उस गाय के पीछे लगाया अरजुन उस समय नमपुशक वेश में रहता था अरजुन ने जब साम को देखा कि गाय यहां पर आकर स्वयम अपने आप दूद देती है तो जब यहां से मिक्टिव गैरा हटाई उसके पस्चात पांडवों ने ही इस महामाई के प्रथम दर्शन किये थे और पांडवों ने ही इसका प्रथम पूजन किया पांडवों के द्वारा ही यह मंदिर निर्मित है यहां पर महामाई सांत स्वरूप में स्वयम भू उत्पन हैं यहां पर लोग जो भी अपनी आस लेकर आते हैं महामाई उन सभी की आसाओं को पूर्ण करती है नवरात्रवेले में यहां पर बहुत भीड लग जाती है और महामाई सभी भगतों को अपने सांत स्वरूप के दर्सन देती है और उनकी आसाओं मुरादें पूरी करती है जैकारा महामाई काल का देवी जिदा बुल सचे दरबार की जै मंदर दे गुर्द्वारा दोनों कठे ने एवेके तोनों किसरा लग दा है यह बड़ा अच्छा लगदा है जी अपा वैसे वी गुर्द्वारे होया तो थाड़ा जनम गुद्वारे तो हूंदा मंदर काली माता मंदर तो अपा मंदर आ रहे हैं फ्रॉम द लास्टी इस तो माता ने काली माता मंदर ने सानू बहुत कुछ जित था कि अपां पाइसाब ने मंदर विचार मंदर मथट तो रहे हैं तरह डैकल देख रहीं सब्सक्राइब करने यह जिए टर्वडवारे से लगदा का कि मिचार लग किसा लगदा तो तुनों को तुसी कहा है कि मंदर आया लेकिन असी गुर्दवारे viene तह इसे करके रा Commonwealth ही है ते इट ब्रिंग्स इक्वैलिटी जो यह रास्ता है जहां से जाता है यह एक समानता लाता है एक वर्ग के लिए समानता लेकर आता है तो ऐसे जो चीजें ऐसे हो ऐसा हर जगा होना चाहिए कि Christianity और एक ही रास्ता होना चाहिए हर एक धरम का क्योंकि जो मार्ग है वो एक ही है जो ideology है गुर्णानक देव जी कोई भी देवी देवता है हमारे उनकी जो ideology रही है मुक्ति मुक्ति इस मनुष्य जीवन से कैसे मुक्ति पा सकते हैं तो यह जरूरी है इस तरीके की चीजे होना ज़रूरी है छड़ी ना कदे मेरी वाबा बना वाहे गुरू, वाहे गुरू, वाहे गुरू, वाहे गुरू वाहे गुरू, वाहे गुरू, वाहे गुरू सत गुर्नानक परगटे आमिटी, तुद जग चानन हो जोंकर सूरज निकलिया, तारे छपे अंधेर पलो सत गुर्नानक परगटे आमिटी, तुद जग चानन हो सत गुर्नानक परगटे आमिटी, सुद जग चानन हो सत गुर्नानक परगटे आमिटी, सुद जग चानन हो वाहे गुरू, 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 वाहे गुरू गुर्द्वारा पहली पाश्याई साहिप श्री गुर्णानक देव जी दी उदासी यात्रा देबाद बड़या सीगा गंग बनार से हिंद्वारा असी हुन अथों कुलू बल चलांगे ऐस वकार तक्रीबन दो बाच चुके ने ते कुलू जानदा रस्ता अथों छे गंटे दूर रहेगा ते कुलू तो कल स्वेरे मनी करन जावांगे ते अगेद यात्रा जारी रखांगे मैं कल रात काफी सोचया कि ताहर में एक स्थाना दा एक कठे होना ऐ फाइदा होएगा या अदिनाल नुकसान होएगा ते मेरे मनों एकों आवाज आई कि अदिनाल कोई भी नुकसान नहीं सिर्फ फाइदा ही फाइदा होएगा सोचन वाली गाल है कि जे ओपन माइंडेड लोग जिरे दूजे तरमादा इज़त ते समान कर देने ते उते उना दे गुर्दवारे मंदर या मज़िदा जाना जान देने ते जे ओदूर दूर होन या वक्षो वक्षोन ते उधे अंदर थोड़ा कमफर्ट लेवल नहीं रहन दा लोगा दा जान दा सोचो एक ऐसा से नहरेओ जिदे अंदर इक ऐसी जगा होए वड़ी वी पच्ची एकरदी जगा जिदे अंदर मंदर गुर्दवारा मस्जिद होर सारे तरमादे जड़े स्थार्मिक स्थलने इकको जगा दे होन लोग आन गे जान गे उत्थे ते उना दा दिल करेगा दू बहुत जादा क्यों रखी नवी नवी चीजानों एक्सपेरिमेंट करने वास्ते नवे नवे आइडियाज नुए डॉप करने वास्ते ते मैंनू पूरा यकीन है कि ओ सारे तर्मा वास्ते साड़ी जड़ी नवी जनरेशन है ओ ओ ओपन हाटेड है ओपन माइंडेड है ते ख खुली बावनाल सारे तर्मानु स्विकार करेगी तुसी वी आइस बारेच सोचेव जुरूरूर। च्छड़ी न कदे मेरी बाँ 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 नान का।